आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि google के अंदर आप general setting कैसे यूज कर सकते हैं। जब अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर google ओपन करते हैं उसके बाद आप यहां पे थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं और सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ये सेटिंग देखने को मिल जाती है general के नाम से। तो इस सेटिंग को कैसे यूज करते हैं, इस सेटिंग से हमारे google के अंदर क्या Parivartan पड़ता है, वही मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, अपने google के अंदर आपको सेटिंग ओपन कर लेना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और इस पेज पे आपको आ जाना है। तो यहाँ पे देखने को मिल जाता है general setting, इसी के बारे में मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो आप जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारा पेजेस यानी कि सेटिंग देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको सेटिंग देखने को मिलता है रिसेंट पेज के नाम से सेटिंग। तो इस सेटिंग से क्या होता है कि google के अंदर जितना भी आप सर्च करते हो उसका एक रिसेंट पेज बन जाता है। तो उसे अगर यहाँ पे आप पॉज करना चाहते हो कि हम कुछ भी सर्च करें उसका पेज हमें ना बने, हमें दिखाई ना दे, हमारे google के अंदर सेव ना हो, तो आप इस सेटिंग को बंद कर सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे इसे बंद कर देता हूँ, आप यहाँ से इसे ओके कर देता हूँ, बैक आ जाता हूँ और यहाँ से फिर से बैक आ जाता हूँ। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाती है रिसेंट के नाम से। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सारे के सारे पेजेस आपको देखने को मिल जाते हैं जो यहाँ पे आपके यानी कि यानी कि रिसेंट पेजेस होते हैं। अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देते हैं, इस सेटिंग को यहीं से भी ऑन कर सकते हैं। गो टू सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपकी सेटिंग, आप इसको ऑन कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपके सारे के सारे पेज आपको देखने को मिल जाया करेंगे जब आप कुछ भी यहाँ पे सर्च करेंगे। तो ऐसे अपने मोबाइल फोन के अंदर आप इस सेटिंग को यूज कर सकते हो जो आपको general setting के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पे डिस्कवर देखने को मिल जाता है। डिस्कवर का मतलब जब आप google को यानी कि google का होम पेज होता है उसके नीचे आपको देखने को मिल जाते हैं बहुत सारे आर्टिकल, जैसे मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये सारे डिस्कवर होते हैं आपके, जितने सारे ये आपको देखने को मिल रहे हैं, ये सारे आपको देखने को मिल रहे हैं, ये सारे के सारे डिस्कवर होते हैं। अगर आप इसे यहाँ पे बंद कर देते हैं इस सेटिंग को, जैसे मैं यहाँ पे इस सेटिंग पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैनेज यानी कि general पे क्लिक करता हूँ और इसे मैं पॉज कर देता हूँ, तो हमारे google के होम पेज पर हमें जो यहाँ पे यानी कि डिस्कवर देखने को मिलते थे ये अब ऑटोमेटिक चेंज नहीं होंगे। हम चाहे अपने google को एक बार ओपन करें या दो बार ओपन करें, यहाँ पे कोई भी अपडेट नहीं होगा, हमारे डिस्कवर यहाँ पे ऑटोमेटिक चेंज नहीं होंगे। तो ऐसे अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर आप इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं। तो उसके बाद सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे general पे क्लिक करना है, अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हो। उसके बाद देखने को मिल जाता है आपका डाटा सेवर सेटिंग, यानी कि जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा to help you save data discover we not refresh as often. यानी कि इस सेटिंग से क्या होता है कि जो मैंने अभी आपको बताया है कि डिस्कवर जो आपको देखने को मिल रहा था तो वो आपका यहाँ पे ऑटोमेटिक आप चेंज नहीं होगा, कोई भी वहाँ पे रिफ्रेश नहीं आएगा, तो ऐसे आपका डाटा भी बचेगा। इसीलिए यहाँ पे आपको डाटा सेवर सेटिंग देखने को मिल जाती है, कोई भी नया आर्टिकल देखने को नहीं मिलेगा जब आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है।
यहाँ पे देखने को मिल जाता है auto complete with trending search setting, यानी कि इस सेटिंग से ये होता है कि अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर लेते हैं तो इनेबल करने से क्या होता है कि आपके google पर trending search include popular searches in your area, यानी कि आपके एरिया का ट्रेंडिंग यहाँ पे आपको आर्टिकल देखने को मिलेगा, पॉपुलर आपको यहाँ पे आर्टिकल देखने को मिल जाता है अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से ऑन करते हैं तो। तो जैसे दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ इस सेटिंग को ऑन करने से क्या होता है, आपको बैक आना है, google के आपको होम पेज पर आ जाना है। जैसे मैं बैक आ जाता हूं और मैं google के होम पेज पर आ जाता हूं, फिर मैं आपको बताता हूं। उसके बाद आपको यहां पे मैं बैक आ जाता हूं और यहां पे google के होम पेज पर मैं आ चुका हूं। तो यहां पे जितना सारा आपको यहां पे डिस्कवर देखने को मिलता है, ट्रेंडिंग डिस्कवर देखने को मिलता है, ये आपका पॉपुलर देखने को मिलेगा, यानी कि सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा, जो सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है और आपके क्षेत्र का ही आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करना है और general पे क्लिक करना है और नीचे आना है और यहाँ पे देखने को मिल जाता है सेव सर्च। इस सेटिंग को ऑन कर देते हैं। इस सेटिंग से क्या होता है वो आपको देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, तो मैं इसे आपको हिंदी में करके और पूरा डिटेल्स में बता देता हूँ। तो यहाँ पे खोज परिणाम में उपस्थित होने के अनुचित छवियों, वीडियो और साइट को अवरुद्ध करता है। अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से बंद कर देते हैं, यानी कि इनेबल कर देते हैं, तो क्या होता है, जो भी आप सर्च करते हैं उसके अंदर कोई भी ऐसा यहाँ पे आपके सामने कॉन्टैक्ट नहीं आएगा, कॉन्टेंट नहीं आएगा जो आपके लिए, यानी कि आपके लिए नहीं देखना चाहिए या आपके लिए वो कॉन्टेंट जरूरी नहीं है, या कोई ऐसी वेबसाइट नहीं आएगी जहाँ पे आपका डाटा हैक किया जा सके, या कोई ऐसा वीडियो नहीं आएगा जो 80 प्लस आपके सामने आ जाए, तो वो कोई भी यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। सेव सर्च यानी कि कुछ भी सर्च करोगे आपका बिल्कुल सेव सर्च रहेगा, कोई भी सर्च करे तो ऐसे अपने मोबाइल फोन के अंदर इस सेटिंग को ऑन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल जाता है open web pages in the apps, यानी कि जैसे आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर देते हैं तो इससे क्या होता है कि जैसे आप इस सेटिंग को इनेबल कर देते हैं और google पर आप कुछ भी सर्च करते हैं, यहाँ पे जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ भी सर्च कर लेता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, मैं सर्च कर लेता हूँ, जैसे कोई भी आप सर्च करते हैं, मोबाइल आप सर्च कर लेते हैं, यहाँ पे जैसे मैं सर्च कर लेता हूँ सैमसंग, यहाँ पे सर्च कर लिया सैमसंग एम थर्टी वन, यानी कि मैंने यहाँ पे सर्च कर लिया। अब दोस्तों क्या होगा कि हमारे सामने बहुत सारा लिंक देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा कि हमारे सामने बहुत सारा लिंक आ चुका है और नीचे आने पर हमें बहुत भी और भी लिंक देखने को मिल जाएगा। तो ये लिंक जो होती हैं, ये लिंक आपके यहीं पे खुल जाएंगी। अगर आपके पास इसका एप्लीकेशन है, जैसे यहाँ पे आपको अमेजोन की लिंक देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे अमेजोन का अगर आप इस पर क्लिक करते हैं और अमेजोन एप्लीकेशन आपके मोबाइल फोन के अंदर है तो दोस्तों ये लिंक आपका उसी एप्लीकेशन के अंदर अमेजोन के अंदर ओपन हो जाएगी। इस सेटिंग से यही होता है कि अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर देते हैं तो यहाँ पे कोई भी लिंक पे आप क्लिक करते हो और वो लिंक जैसे फ्लिपकार्ट का, अमेजोन का या किसी भी एप्लीकेशन का है और वो एप्लीकेशन आपके मोबाइल फोन के अंदर पहले से ही मौजूद है, आपने इंस्टॉल करके रखा है, तो वो डायरेक्ट आपका लिंक आपके एप्लीकेशन के अंदर ओपन हो जाएगा, जैसा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा।
ऐप्स में वेब पेज देखना यानी कि के रूप से हस्तांतरित है। तो अब उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल जाता है ऑटो प्ले वीडियो प्रीवियस, यानी कि google पर कुछ भी आप सर्च करते हैं और वहाँ पे आपके सामने कोई भी वीडियो आ जाता है google पर, तो वो यहाँ पे ऑटो प्ले हो जाएगा जब अपने मोबाइल फ़ोन को वाईफाई से कनेक्ट करके रखते हैं तब। तो इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि google पर कोई भी वीडियो आए और हम अपने मोबाइल फ़ोन का डाटा यूज करें या वाईफाई यूज करें, हमारा वो वीडियो ऑटोमेटिक नहीं चलना चाहिए, तो दोस्तों आप यहाँ पे नेवर पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे देखने को मिल जाता है निक नेम्स एक सेटिंग, आपको इस पर क्लिक करना है। इस सेटिंग से दोस्तों आपके मोबाइल फोन के अंदर create nick name for your device contact with Google, यानी कि ये सेटिंग आपके यहाँ पे google असिस्टेंट के अंदर ये सेटिंग काम करती है। इस सेटिंग को कैसे यूज किया जाता है उसकी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, तो आप हमारे चैनल पर विजिट करके आप इस सेटिंग को आप सर्च कर सकते हैं और उसे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखने को मिल जाता है यहाँ पे doodles on search widget setting, इस सेटिंग को ऑन करने से क्या होता है और इस सेटिंग को ऑफ रखने से क्या होता है। तो इस सेटिंग को यहाँ पे होता क्या है, जैसे यहाँ पे देखने को मिल जाता है show Google doodles in the home screen search widget, यानी कि इस सेटिंग को अगर आप यहाँ से इनेबल कर देते हैं तो आपने भी कभी ना कभी तो देखा होगा कि जब अपने मोबाइल फोन का यहाँ पे google ओपन करते हैं, यानी कि google का होम पेज जब आप ओपन करते हैं तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर आ जाता है और यहाँ पे आपको google देखने को मिल जाता है और इसी के बगल में आपको बहुत सारे छोटे-छोटे यानी कि कार्टून के तरीके से आपको देखने को मिल जाते हैं, डूडलेस देखने को मिल जाते हैं। तो उन्हें आप पॉज कर सकते हो। google की जगह पे आपने बहुत सारा देखा होगा, बहुत दिनों पहले देखा होगा, या आपके मोबाइल फोन के अंदर देखने को मिल जाता है कि google के अंदर ही कुछ आपको टेटू देखने को मिल जाते हैं, कार्टून देखने को मिल जाते हैं, तो उन्हें डूडल्स कहते हैं। तो उस सेटिंग को यहाँ से आप बंद कर सकते हो। आपको कभी भी यहाँ पे google के अंदर आपको वो सेट यानी कि डूडल्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो ऐसे अपने मोबाइल फोन के अंदर general setting को आप मैनेज कर सकते हो और अपने google के अंदर इसे यूज कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।